salman khan की वजह से किस फिल्म का बजट बढ़ गया, किस मूवी की लागत सलमान के चलते डेढ़ गुना हो गई, इस वीडियो में आपको बताएंगे ऐसी ही डिटेल। salman khan ने अपनी पहली 100 करोड़ी फिल्म Dabangg को किया तो इसके लिए बजट रखा गया था 30 करोड़, मगर salman khan के चलते इस मूवी पर कुल खर्चा उनचास करोड़ पहुंच गया। दावा किया जाता है कि salman khan के कई ऐसे सीन अलग से जोड़े गए जिनका खर्चा बहुत ज्यादा था। अरबाज ने भाई के कहने पर इन सीन को करवा तो लिया, मगर इसके लिए बजट लगाने में उनके हाथ पैर फूल गए। बताया जाता है कि Dabangg को बनाने में सलमान के भाई Arbaaz Khan घाटे में चले गए और फिर salman khan की फीस रोक दी गई। जब फिल्म हिट हुई तब सलमान को इस मूवी के पैसे दिए गए। इस सिलसिले में Arbaaz Khan ने बताया, एक फिल्म जब काम करती है तो ये कई स्तरों पर काम करती है। फिल्म ने मुझे एक निर्माता के रूप में स्थापित किया, लेकिन जब हमने फिल्म रिलीज की तो ऐसा नहीं था। हम दोनों ने फिल्म बनाते समय कोई पैसा नहीं कमाया। फिल्म की सफलता के बाद हमने पैसा कमाया, तभी मैं सलमान को उनकी फीस दे पाया था। कहते हैं कि सलमान ने उस वक्त वांटेड को ही हिट बनाया था, इसलिए उन्हें भी फीस लेने की जल्दबाजी नहीं थी। बाद में मूवी हिट हुई तो उनकी खुशी कई गुना बढ़ गई। salman khan ने रेस 3 फिल्म जब की तब इस मूवी का बजट 100 करोड़ के आसपास था, मगर salman khan की मांगों के चलते इस फिल्म पर 180 करोड़ रुपए खर्च हो गई। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक रेस 3 में salman khan को लीड रोल के लिए लिया गया तो उन्होंने स्क्रिप्ट और सीन में कई बदलाव कराए। इसके चलते 100 करोड़ के बजट का आंकड़ा बढ़ गया। बाद में salman khan फिल्म से संतुष्ट नहीं हुए तो उन्होंने रेमो डिसूजा को डायरेक्टर बनाए जाने की रिक्वेस्ट कर दी। रेमो डिसूजा की एंट्री से फिल्म बनाने का खर्चा बढ़ा दिया गया। फिल्म की शूटिंग दोबारा हुई, मगर इस बार salman khan को काला हिरण मामले में दोषी ठहरा दिया। अब salman khan की वजह से मूवी बनाने में देरी हो गई और salman khan के सेट पर लौटने का इंतजार किया गया। हालांकि जो सेट पहले बनाया गया था उसका खर्चा फिल्म पर चढ़ गया। इस तरह रेस 3 180 करोड़ में जाकर पूरी तरह बन पाई। salman khan की मुझसे शादी करोगी फिल्म आई तो इस फिल्म का बजट लो ही रखा गया था, मगर जैसे जैसे बड़े स्टार्स की एंट्री होती गई तो फिल्म पर लगने वाला खर्च भी बढ़ता गया। फिल्म से जुड़े सूत्र का कहना है कि इन स्टार्स ने अच्छी खासी फीस भी ली थी और गाने को शूट करने में भी तब के हिसाब से खूब पैसा खर्च किया गया। लिहाजा एक वक्त ऐसा आया जब इस मूवी को बनाने में 19 करोड़ रुपए खर्च हो गई। हालांकि अक्षय कुमार और सलमान की जोड़ी ने खूब धमाल मचाया और मुझसे शादी करोगी काफी पॉपुलर रही। दोस्तों, क्या आपको लगता है कि शूटिंग के बीच में नई डिमांड करके फिल्म का बजट बढ़ाना सही तरीका है? कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें।